तो फ्रेंज के बात करें आज से दो साल पहले कि तो सोचल मीडिया पे जितने भी वीडियो अपलोड होते थे वो सारे के सारे बहुती जादा अनिश्टेबिलाइज वीडियो होते थे जिने देखने पर ऐसा लगता था कि वीडियो की अंदर की धर्टी पूरा हिल रही है बट पिछले एक देट साल से हमें वैसी वीडियो देखने को नहीं मील रही जिसके पिछे का रीज़न है DSLR और स्मार्टफोन के गिंबल अब ऐसी बात नहीं है कि पहले हमारे पास DSLR और समार्टफोन के गिंबल की टेक्नोलोजी नहीं थी बट उतने एफौड़रेवल प्रैस पर नहीं थी जितने आज की डेटवर है आज की डेट में DSLR और स्मार्टफोन के गिंबल पर्चेस करना कोई बड़ी बात नहीं, बड़ी बात तो इतने सारे गिंबल के बीच में एक परफेक्ट DSLR और स्मार्टफोन के गिंबल पर्चेस करना है और आज की इस वीडियो में आप लोगों को पांच ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जो आपके स्मार्टफोन DSLR के गिंबल में होनी ही चाहिए ताकि आप किसी प्रोजेक्ट को या फिर ब्लॉग करो तो आपको पस्ताने की जरूरत ना पड़े डाट आपके गिंबल में ये फीचर नहीं है और आपने एक सही स्मार्टफोन या फिर DSLR के गिंबल पर पैसा नहीं लगाया फीचर नमबर वन पीओवी मोड जिसे हम लग पॉइंट ओ व्यू मोड भी बलते हैं आज की डेट में जितने भी गिंबल आ रहे हैं चाहिए वो DSLR के हो या फिर स्मार्टफोन के हो वह सारे के सारे 3XS गिंबल आ रहे हैं जहां पर हमें 3 मोटर देखने को मिलती है पहला pan motor, दूसरा tilt motor अर तिसरा roll motor तो गाईस अगर आपके गिंबल में पीओवी मोड की फीचर है तो जैसा ही आप अपने गिंबल को पीओवी मोड पे स्विच करोगे तो आपके गिंबल की roll motor, tilt motor आप पैन motor एक साथ active होके आपको accessibility देगी कि आप अपने smartphone को या फिर DSLR को किसी भी angle पर move कर सकते हो कोई भी direction पर जो कि बहुत जादा convenient होती है जब आप blog record करते हो जब आप music album record करते हो या फिर marriage में record करते हो feature number two sports mode so friends जो feature मैंने आप लोगों को P.O.B. mode में बताया आप सेम feature sport mode में भी use कर सकते हो बट sport mode में यह है कि अगर आप देखो यह अभी P.O.B. mode पर है तो आप देखो कि इसकी response थोड़ा delay है बट मैं जैसे इसे sport mode में switch करूँगा आप देख सकते हो मेरे hand को कितना जादा या कितना quickly यह response करता है तो यह मैं अभी gimbal को switch कर चुका है sports mode में और आप देखे कि यह कितना जादा जल्दी में को response कर रहे है यह sports mode की response है और यह normal P.O.B. mode की या फिर normal gimbal की response है तो अगर आप कोई sports वीडियो ग्राफिक कर रहे हो तो यह बहुत ही जादा helpful रहेगी अगर आप कुछ ऐसा suit करें जहां पर आपके पास दो subject है तो आप अपने दोनों subject के बीच sport mode से quickly transaction कर सकते हो और sport mode को transaction के लिए भी use कर सकते है और वो कैसे मैं आपको आने वाली वीडियो में जरूर बताऊंगा feature no.3 inception mode अब inception mode क्या है so guys वो 360 degree rotation वाली वीडियो होती है ना वो आप अपने smart phone या फिर DSLR के gimbal से record कर सकते है वो कैसे जैसे ही आप अपने smart phone या फिर DSLR के gimbal के feature पर जाकर आप inception mode पर switch करोगे तो आपकी tilt motor और pan motor lock होके सिर्फ roll motor active होती है जिसके तुरू हम 360 degree rotation वाली वीडियो जो की बहुती जादा cinematic लगती है कुछ इस तरह से achieve कर सकते है फीचर नमबर 4 जोयस्टिक मेरे पास है जियोने smooth 4 जो कि मैं पिछले एक साल से इसे यूज कर रहा हूं बट जोयस्टिक ना होनी की कमी मुझे इस पर खलती है क्योंकि जब मुझे tilt with pan या फिर pan with tilt वाली short लेनी पड़ती है तो मुझे यहां पर joystick ना होने की कमी खलती है अगर इस पर joystick होती है तो tilt with pan या फिर tilt with pan या फिर pan with tilt वाली वीडियो में असानी से अचीब कर पाता अब ऐसी बात नहीं है कि जोयस्टिक ना होने के कारण में इस पेक तिल्ट वीडियो अचीव नहीं कर पाता मिचे तो आदित हो गई है बट अगर जोयस्टिक होती तो that will be very very convenient फीचर नमबर 5, Selfie Mode अगर आप एक ब्लॉगर होता आप लोग जानते हो कितना जल्दी जल्दी कैमरा स्विच करना पड़ता होगा from front camera to back camera from back camera to front camera तो उसी को ध्यान में रखते हुए आजकल गिंबल में एक नया फीचर आया है जिसका नाम है Selfie Mode आप ब्लॉगिंग कर रहे हो और चाहते हो Facecam बनाना और चाहते हो कि हमारे वीडियो पर कटना लगे तो Selfie Mode वाले बटन को दबाओ तो आपका रेर कैमरा ही बन जाएगा आपका front camera जिसे आप Facecam कर सकते हो और जैसे ही आप Selfie Mode वाले बटन को वापस से दबाओगे तो आपकी ब्लॉगिंग वापस से चालो हो जाएगी हलाकि यह मेरे पास ZION Smooth 4 इस पर मुझे Selfie Mode नहीं मिलती Inception Mode नहीं मिलती क्योंकि यह लगबग एक साल पूराना गिंबल है बट आज के डिट में जितने भी गिंबल आ रहे वह सारे के सारे इन फीचर के साथ आ रहे So friends मैंने आप लोगों को इस वीडियो में यह पांच फीचर के बारे में बताया जो यह पांच फीचर है कम से कम आज की डिट पर आपकी गिंबल पर होनी ही चाहिए अगर आपको इन पांचों में से कोई फीचर नहीं मिल रहा किसी गिंबल पर तो आप उस गिंबल को पर्चेस ना करो अगर आप कंफ्यूज हो कि आपको कौन सा गिंबल पर्चेस करना है तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करें जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर दे रखा है आप इंस्टाग्राम पर मुझे अपने बजेट दियेम करो मैं आप लोगों को बताऊ कि उस बजट के हिसाब से आपके लिए कौन सा बेस्ट गिंबल हो सकता है तो गाइज आए होप यो फाइंड इस वीडियो इन्फोमेटिव अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को अभी लाइक करें आपके हूँ!